नमस्कार दोस्तों, मैं राजन तिवारी आप सभी लोगों का मेरे चैनल jyotish mantraa में हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर आप मुझसे और मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे दी गई सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए तथा साथ ही बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जैसे ही बच्चा स्कूल पढ़ने जाता है या स्कूल में कुछ साल पढ़ता है तो उसके माँ बाप यानी कि उसके जो पेरेंट्स है वो और वो खुद बच्चा खुद भी ये सोचता है कि मुझे अपना करियर बनाना है। करियर बनाना हर बात को लेकर कुछ किसी भी तरह की पढ़ाई करेगा, लेकिन साथ में ये ज़रूर बात करेंगे घर वाले भी और वो खुद भी कि यार मुझे करियर बनाना है या मेरे बच्चे को करियर बनाना है। तो आखिर करियर है क्या? तो आज हम हमारी वीडियो में यही चर्चा करेंगे कि आखिर किस बात को करियर कहते हैं। क्या करियर खूब पैसे कमाने की बात है या कुछ और है? तो हम इसी बात पे चर्चा करेंगे कि आखिर करियर क्या है और करियर का चुनाव कैसे किया जाता है। अगर आप इस मेथड के थ्रू जो मैं बताने वाला हूँ उसके थ्रू अगर आप चुनाव करते हो तो निश्चित ही वो आपका करियर बनेगा। आपकी नज़रों में करियर का क्या मतलब है? क्या बहुत सारा पैसा कमाना या फिर दिन भर काम करना या सफलता प्राप्त करना या फिर फेमस होना? वास्तव में करियर इनमें से कुछ भी नहीं है। करियर तो अपनी अपनी पसंद का ध्यान रखते हुए अपनी क्षमताओं के अनुसार काम को चुनना, ऐसे काम से मिलने वाले आनंद तथा गुणवत्ता से ही व्यक्ति का संपूर्ण विकास संभव है। इस तरह रुचि, क्षमता और अवसर के अद्वितीय संयोग को करियर कहा जा सकता है। इसमें सबसे पहले नाम आता है रुचि का, यानी इंटरेस्ट का। रुचि का मतलब उस काम से है जिसको करने में आपको आनंद प्राप्त होता हो, जिसको करना आपको दिल से पसंद हो और जिसको करते हुए आपको समय का पता ही ना चले। दूसरा नाम आता है क्षमता यानी कैपेबिलिटी। रुचि के अनुसार काम करने की प्रतिभा का होना ये क्षमता कहलाता है। रुचि के अनुसार काम करने की समझ व ज्ञान का होना ये भी क्षमता है और रुचि के अनुसार काम करने का कौशल मतलब स्किल का होना। तीसरा है अवसर इन अपॉर्चुनिटी। अपनी आवश्यकता को पूरा करने के लिए धन कमाने के रास्ते को अवसर कह सकते हैं, समाज में उपयोगी कार्य को करने के मौके को अवसर कह सकते हैं और साथ ही अपने परिवार की ज़रूरतों को पूरा करने में उपयोगी धन प्राप्त करने के मार्ग को भी अवसर कहा जा सकता है। इस प्रकार रुचि, क्षमता और इससे मिलने वाले अवसर से बनता है करियर। इनमें से अगर एक का भी अभाव है तो पीछे रह जाता है एक सपना, एक शौक और एक नौकरी। चलिए इसको एक उदाहरण के थ्रू समझते हैं। यह है विकास। ये एक बहुत अच्छा फुटबॉल खेलता है और ये फुटबॉलर बनना चाहता है और इस खेल में अवसर भी कई हैं, लेकिन तेज़ धूप में ये ज़्यादा देर तक प्रैक्टिस नहीं कर सकता, इसलिए फुटबॉलर बनना इसका सपना हो सकता है लेकिन करियर नहीं। यह है मान्या। इनको बुक पढ़ने का बहुत शौक है और ये एक घंटे में 200 पेजेस पढ़ सकती है, लेकिन क्या बुक पढ़ना से पैसे कमाए जा सकते हैं? नहीं। तो बुक पढ़ना इनका शौक हो सकता है लेकिन करियर नहीं।
यश के पिता एक बिजनेसमैन है और यश ने भी बिजनेस मैनेजमेंट का कोर्स किया है और इस बिजनेस में अवसर भी कई हैं, लेकिन यश बिजनेस करना बिल्कुल पसंद नहीं करता। वो एक फोटोग्राफर बनना चाहता है। तो बिजनेस उसके लिए एक नौकरी का पर्याय हो सकता है, लेकिन करियर नहीं। रोहित एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना चाहता है और वो अपने लैपटॉप पर घंटों बैठकर काम कर सकता है। जैसे आप जानते हैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर में अवसर भी बहुत सारे हैं। इस तरह से रोहित ने रुचि, क्षमता और अवसर के एक कॉम्बिनेशन से अपना कैरियर चुना है। इसी को कहते हैं कैरियर। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो और इसमें दी गई जानकारी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।